नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, कुछ दोस्त कमेंट कर रहे थे कि सर आईटीआई का जो आप लोगों का Skill Test हो रहा है उसमें क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा साथ में? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक बात बता देना चाहता हूँ आप लोगों को कि जो HWB का आईटीआई का जो रिजल्ट आया skill test and medical test के लिए, तो जिनका मुंबई में Skill Test है तो आप लोगों को मैंने बता दिया कि उनका पहले मेडिकल टेस्ट होगा तेईस अगस्त को और चौबीस अगस्त को Skill Test होगा। और जिनको राजस्थान जाना है उनका मेडिकल टेस्ट तीस अगस्त को होगा और Skill Test इकतीस अगस्त को, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे थे फ्रेंड्स, क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा skill test and medical test से पहले? तो देख लीजिए फ्रेंड्स, जो आप लोग का ऑफिशियल रिजल्ट आया है उसमें skill test and medical test के बारे में ही बताया गया सिर्फ, बट आप लोगों को क्या करना है, पूरी तैयारी के साथ जाना है फ्रेंड्स। उन्होंने ये नहीं बताया कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और यहाँ तक तो मुंबई में जो मुंबई जा रहे हैं स्टूडेंट उनको ये भी नहीं बताया गया कि मुंबई में कहाँ जाना है। तो उसके बारे में मैंने उनको मेल भी किया है और कॉल भी किया था। आप लोगों ने अगर पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो मैंने उन्हें चार से पाँच बार कॉल किया है तो उधर से कोई मतलब कॉल ही नहीं उठाया गया है। तो आप लोगों से भी मैंने रिक्वेस्ट किया था कि आप लोग भी उनको कॉल करें और मेल करें कि जिनको मुंबई जाना है उनको सही एड्रेस बताया जाए, या फिर वो लोग जल्द ही एक से दो दिन के अंदर फिर से नया नोटिफिकेशन जारी करेंगे जिनको मुंबई जाना है। और इसके बारे में भी बताएंगे फ्रेंड्स शायद कि उनका Skill Test के साथ साथ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा या नहीं। तो फ्रेंड्स, आप लोग को क्या करना है, आप लोग को अपनी पूरी तैयारी के साथ जाना है, ठीक है। अगर उन्होंने कोई मैसेज नहीं किया है या कोई बढ़िया से क्लियर नहीं किया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा या नहीं, तो आप लोग को पूरी तैयारी के साथ जाना है फ्रेंड्स। आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को जो एडमिट कार्ड मिला था जिससे आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया था स्टेज वन एंड स्टेज टू का, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ वहाँ पर एक स्लिप मिला होगा आधा काट कर, ठीक है, और आधा वहाँ पर जमा कर लिया होगा। तो जो आधा स्लिप मिला आप लोगों को वो आप लोगों को लेके जाना है साथ में, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। वो आपका एक तरह से एडमिट कार्ड है for skill test and medical test के लिए, तो ध्यान रखना है। और फिर दूसरा नंबर क्या है, दूसरा नंबर है आप लोग को अप्लीकेशन फॉर्म। तो अप्लीकेशन फॉर्म आप लोग को निकलवा लेना है और उसको लेके जाना है साथ में। तीसरा नंबर क्या हो गया, तीसरा नंबर हो गया फ़ोटो। तो आप लोगों ने जो फ़ोटो जमा किया था या फिर जो फ़ोटो लगाया है उन दोनों फ़ोटो को ज़रूर लेकर जाएं, कम से कम दो से तीन तीन। और चौथा क्या हो गया, चौथा हो गया कास्ट सर्टिफिकेट। तो कास्ट सर्टिफिकेट आप जिस भी कास्ट से बिलोंग करते हो, चाहे ई डब्ल्यू एस हो, ओ बी सी हो, एस सी हो, चाहे एस टी कैटेगरी के हो, तो आप लोग अपना कागज़ तैयार करें फ्रेंड्स। और कास्ट सर्टिफिकेट आप लोग अपना लेटेस्ट बनवा लें, ठीक है। जो आपका पुराना है उसको रिन्यू करवा लें जल्द से, ठीक है। और छठा पाँचवा नंबर हम लोग देख लेते हैं, और original and essential certificate, original certificate लगाना। जैसे आप लोगों का सिलेक्शन आईटीआई से होगा तो आप लोगों का जो आईटीआई का ओरिजिनल सर्टिफिकेट है वो लेकर जाना है, साथ में मार्कशीट है, जो जो भी सर्टिफिकेट मिला होगा आईटीआई की तरफ से उन सभी सर्टिफिकेट को लेकर जाइएगा, ठीक है। और साथ में आप लोग टेंथ का भी सर्टिफिकेट ले जाइएगा, क्यों उससे क्योंकि उससे आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ मिलाया जाएगा, क्योंकि अभी तो आप लोग का डेट ऑफ बर्थ क्या एक प्रमाण पत्र बनता है बच्चों का, वो तो नहीं बना होगा हम लोग का पहले का, ठीक है। तो उसको आपको टेंथ के सर्टिफिकेट से मिलाया जाएगा। तो आप लोग को क्या करना है, आप लोग को टेंथ का पूरा सर्टिफिकेट लग जाना है, आईटीआई का पूरा सर्टिफिकेट लग जाना है। अगर आप लोगों ने एडिशनल में ट्वेल्थ का दिया होगा तो आप लोगों को ट्वेल्थ का भी सर्टिफिकेट लग जाना है, ठीक है। और उन सभी का आप लोगों को क्या करना है, जितना भी डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे आप लोग उन सभी का फ़ोटो कॉपी, दो दो फ़ोटो कॉपी ज़रूर साथ में रखिएगा, ठीक है। और जो भी latest notice आएगा HWB की तरफ से, जो भी इम्पोर्टेंट नोटिस, इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन आएगा जल्द ही, तो मैं आप लोगों को शेयर ज़रूर करूँगा। और आप लोग इन बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.